नमस्कार, RS Annapurna kitchen में आपका स्वागत है। आज हम tarbuj ke chhilkon से chatni बनाना सीखेंगे। हमने तरबूज के देखिए इस तरह छील लिया है, हमने अंदर का लाल पार्ट निकाल लिया है, उसे खाने में यूज़ कर लिया है और उसके जो छिलके वाइट वाले पार्ट उसे हमने निकाल कर छील लिया है और छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। हमने सरसों तेल गर्म किया है, उसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे, आधा चम्मच राई डालेंगे, एक चम्मच सौंफ डालेंगे और आधा छोटा चम्मच मेथी दाना डालेंगे, एक लाल मिर्च डालेंगे। इसे गोल्डन ब्राउन होने देंगे। फिर हम इसमें एक इंच बारीक कटा अदरक डालेंगे। इसे भी हम थोड़ा सा एक दो मिनट के लिए भून लेंगे। गैस का फ्लेम हम इस समय लो रखेंगे और लाल मिर्च पाउडर डालेंगे एक चम्मच। और तुरंत हमने जो tarbuj ke chhilke जिसे काट लिया था उसका हमने पेस्ट बना लिया है और उसे डालेंगे। अक्सर हम छिलकों को फेंक देते हैं, लेकिन उसकी chatni आप बनाएं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। आप इस रेसिपी को देखने के बाद उन छिलकों को फेंके नहीं, बल्कि इस तरह chatni बनाएं या खाने के साथ इसे खा सकते हैं या रोटी के साथ खाएं, खाने में बहुत टेस्टी होता है। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह मिक्स करके पानी जलने तक इसे लगातार चलाते हुए भूनते रहना है, क्योंकि इसमें पानी बहुत होता है। इसे हमें पूरा ड्राई कर लेना है। इसे चलाते हुए हमें 10 मिनट हो चुका है और 10 मिनट में देखिए अब इसका पानी जल चुका है। जब पानी पूरा अच्छी तरह सूख जाए तब हम इसमें 5-6 चम्मच शक्कर डालेंगे। इसे भी हमने अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। हमने पेस्ट एक कटोरी लिया था, उसमें 5-6 चम्मच शक्कर डाला है। आप शक्कर अपने हिसाब से देख लीजिएगा। अब हम इसमें आधा नींबू का रस डालेंगे। आप चाहे तो आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं एक चम्मच। और इसे भी हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। शक्कर ने भी अपना पानी छोड़ा है, इसे भी हमें लगातार चलाते हुए इसका पानी जला लेना है। और इसको भी हमें पूरा ड्राई कर लेना है। देखिए अब हमारी chatni बनकर तैयार है। इसे आप रोटी के साथ, खाने के साथ खाएँ, ये बहुत टेस्टी होता है। आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।